अब करें अदर करते हैं यानि, पैरल के अंदर हम डीटक्शन पेेड कैसे बनाएंगे? इस चीज़ के बारे में हम बच जानेंगे ऑर पेेड में मैं, आपको आज पी-एफ, डीटक्शन, पेेड के बारे में बताऊंगा यानि, पी-इफ को पेेड है, वो कैसे बनता है, पी-एफ का तो चलते हैं किरेट करने किरेट में चलेंगे और आजाएंगे नीचे पेहेड में और यहां पर लिख लेंगे इंप्लोई इंप्लोई पीएफ डिड़क्शन डिड़क्शन बारा परसेंट इंटर करेंगे और यहां पर इंप्लोई की जगा यहां पर ले लेंगे हम लोग करेंट ले ले लेंगे उसके बाद इंटर करेंगे और यहां पर इंटर इंटर और यहां आजाएंगे हम लोग नॉर्मल देखिए नीचे हम मारा यहां आपका हो जाएगा नॉर्मल और कि राउंडिंग मैधां होन हो जाएका लिमीट को इंटर करके यहाँ पर अपलों कि अ हेट कि लिजाएगा और इंटर करेंगे और यहाँ पर आपका हो जाएगा बेसिक कर रहा है उपार से बेसिक पर ले लिजाएगा और यहां पर int of list कर दिजाएगा इस जगह पर int of list यानि एक ही select करना है और यहां पर date हो गया 1423 और enter यहां पर percentage या value तो हम लोग यहां percentage ले ले लेंगे क्योंकि PF percentage में रोत होता है और 12% अगर आपका कट रहा है तो 12% अगर ज्यादा कट रहा है तो ज्यादा आप लगा सकते हैं वैसे पे जिन्मीन 12% होता है और बाकी आप बढ़ाना चाहाए तो बढ़वा सकते हैं इंटर करेंगे और इंटर एक्सेप्ट तो इस तरीके से हम लोग deduction pay head बनाते हैं और भी PF account का यानि employee PF का जो deduction होता है वो इस तरीके से pay head बनता है तो I hope की यह चीज़ समझ में आया होगा और इसका हम लोग यूज पैरॉल के अंदर करेंगे Thank you